हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे Ek Kahani yah bhi के Prashn uttar. तो आपकी पाठ्य पुस्तक के Prashn uttar जो हैं उनके बारे में देखिए। पहला प्रश्न है, लेखिका के व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों और किस रूप से प्रभाव पड़ा? किन किन लोगों का प्रभाव पड़ा और किस रूप में प्रभाव पड़ा? तो उत्तर क्या है इसका? उत्तर देखिए, लेखिका के व्यक्तित्व पर दो व्यक्तियों का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा। पहला लेखिका के पिताजी और दूसरा उनकी कॉलेज की हिंदी प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का। आपको दोनों नाम बताने हैं। अब किस तरह से पड़ा? लेखिका के पिता एक प्रतिष्ठित और सम्मानित व्यक्ति थे। पूरे परिवार पर उनका वर्चस्व था। वर्चस्व मतलब उनका बोलबाला था, रौब था। गोरा रंग उनके पिताजी की सबसे बड़ी कमजोरी थी और लेखिका जो थी वो सांवले रंग की थी। इसी कारण इतने वर्षों बाद भी अपना सम्मान व प्रतिष्ठा प्राप्त करने के बावजूद भी वे इस हीन भावना की ग्रंथि से ऊपर नहीं सकी और पिताजी की वजह से, उनके व्यवहार की वजह से लेखिका जो थी वो इस हीन भावना से ग्रसित रही और इतनी बड़ी लेखिका बनने के बाद भी उनकी वो हीन भावना कम नहीं हो पाई थी। ये उनके ऊपर प्रभाव पड़ा। पिताजी शक्की स्वभाव के थे, क्योंकि कभी-कभी उनकी झलक में क्यों जब वो कभी बाहर नारे लगाती थी पिताजी बहुत गुस्सा करते थे, लड़कों के साथ क्यों जाती हो। विचारों के टकराव भी उनके मन में कुंठाओं को जन्म दिया। विचारों के टकराव, लेखिका बाहर निकल करके नारेबाजी करना चाहती थी, स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेना चाहती थी, लेकिन पिताजी को बिल्कुल पसंद नहीं था, तो दोनों के बीच अक्सर टकराव होता था। तो इस टकराव के कारण भी उनके मन में कुंठाएं बन गई थी, यानी उनको अच्छा नहीं लगता था। यह टकराहट पिताजी के साथ ही थी। यही कारण है कि पिताजी इस प्रभाव से लेखिका ने स्वयं को कभी मुक्त नहीं कर पाए। तो पिताजी के प्रभाव से कभी भी लेखिका मुक्त नहीं हो पाई। हमेशा हर काम में उनके पिताजी का प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है। शीला अग्रवाल जो लेखिका को फर्स्ट ईयर में हिंदी पढ़ाती थी, उन्होंने तो लेखिका को पूरा ही बदल दिया। पुस्तकों के मात्र पढ़ने के स्थान पर उन्होंने चुनाव करना सिखाया कि चुन करके चीजों को पढ़ो और फिर, फिर उस पर बहस करना सिखाया कि पढ़ो और फिर उसके बारे में डिस्कशन करो। बहस मतलब डिस्कशन करो तो तुम्हारे अपने भाव भी निकल के आएँगे। और ये सब उन्होंने लेखिका को सिखाया। भाई बहनों के घर से जाने के बाद लेखिका को उनके पिताजी ने एक नई दिशा दी। जब भाई बहन चले गए तब पिताजी का ध्यान इनकी तरफ आकर्षित हुआ और उन्होंने रसोई घर की चार दीवारी से निकाल करके बाहर होने वाली सभी गोष्ठियों में लेखिका को शामिल करने की बात करी। वो उनको शामिल करते थे। देश में होने वाली गतिविधियों, आंदोलनों आदि के बारे में जानकारी मिल सके, इसके लिए वो लोगों के साथ उनको बैठने के लिए अनुमति देते थे। शीला अग्रवाल ने उन्हें इस आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लेना सिखाया। पिताजी ने तो केवल जानना सिखाया, लेकिन शीला अग्रवाल ने उनको सक्रिय रूप से खुद पर्सनली जा करके उसमें भाग लेना सिखाया। लेखिका के व्यक्तित्व पर इन दो लोगों का महत्वपूर्ण योगदान है। अभी आपको सब पॉइंट बना बना के इसके प्रश्न का उत्तर लिखना है और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस पार्ट से ये आपसे पूछा जा सकता है। प्रश्न दो, इस आत्मकथ्य में लेखिका के पिता ने रसोई को भटियार खाना कहकर संबोधित किया है, क्यों?
तो आत्मकथा में लेखिका के पिता ने रसोई को भटियार खाना कहकर इसलिए संबोधित किया क्योंकि उनका मानना है कि रसोई घर में उसकी भट्टी में महिलाओं की प्रतिभा और क्षमता जलकर राख हो जाती है। और ये बिल्कुल सच बात है। पहले की लड़ी औरतें जो थी वो ऐसा थोड़े ना है कि आज जो है वो इतनी स्मार्ट हो गई हैं, पहले उनमें कोई गुण ही नहीं हुआ करते थे। पहले भी बहुत गुण होते थे, लेकिन उनकी ज़िंदगी सिर्फ उस चूल्हे चौके में बच्चे को पालने में कट जाती थी। उनकी अपने गुण जो है वो कभी भी प्रतिभाएं उभर करके बाहर नहीं आ पाती थी। तो इसीलिए पिताजी नहीं चाहते थे कि इतनी प्रतिभावान लड़की जो है वो रसोई घर के भटियार खाने में जाकर के अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दे। उन्हें रसोई के कार्यों में उलझाकर अपनी प्रतिभा, कला, क्षमता और इच्छाओं का दमन करना पड़ता है। इसलिए लेखिका के पिता रसोई घर को भटियार खाना कहकर संबोधित। भटियार खाना जहाँ पर चूल्हा जल रहा हो और उसमें लोग जल चीज़ें जला देते हैं, जला के छौंका लगा देते हैं, तो ऐसी जगह को भटियार खाना कहते हैं। चौके को भटियार खाना कहते हैं। और इसीलिए माँ के लिए उनके मन में कोई इज्जत, कोई सम्मान नहीं था, क्योंकि माँ तो केवल खाना बनाने का काम करती थी और ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट काम नहीं है पिताजी के अनुसार। प्रश्न तीन, वह कौन सी घटना थी जिसके बारे में सुनने पर लेखिका को ना अपनी आंखों पर विश्वास हो पाया ना अपने कानों पर? अब ये कौन सी घटना थी? अब ये कहानी जो आपने किताब में पढ़ी है उसमें घटना क्या थी कि लेखिका के पिता की सबसे बड़ी दुर्बलता थी यत और यश और प्रतिष्ठा की लिप्सा। पिताजी को क्या पसंद था? यश प्राप्त होना, मतलब उनकी प्रसिद्धि हो जाए, ये उनके लिए सबसे अच्छी चीज़ थी। तो व्यक्ति को कुछ विशिष्ट बनकर जीवन जीना चाहिए और समाज में इज्जत सम्मान से होनी चाहिए। इस सिद्धांत को लेकर वे अपने जीवन भर चलते रहे। पिताजी को बहुत पसंद था कि लोग सम्मान करें, उनकी बातचीत हो, उनकी प्रशंसा हो। तो यही कारण है जब लेखिका के कॉलेज से प्रिंसिपल का पत्र आया था और आकर के उन्होंने मिलने को कहा, तो वो मिलने गए और वहां जाके उनको पता चला कि उनकी बेटी बड़ी प्रसिद्ध है, लड़कियां उनकी बेटी के जरा से इशारे पर सारी की सारी क्लास छोड़ के भाग जाती। इस बात से पिताजी बहुत खुश हो गए। क्यों? क्योंकि वो यश और प्रसिद्धि के प्रशंसक थे, उनको वही चाहिए था। तो वो खुश होकर कह रहे वाह, मेरी लड़की इतनी फेमस है स्कूल में कि उसकी बात से जरा सी सब लड़कियां इकट्ठी हो जाती है। तो इस बात से उन्होंने प्रिंसिपल की इस बात पे ध्यान भी नहीं दिया कि अनुशासनहीनता फैलाती है। वो बहुत खुश होकर के आए और अपनी बेटी की तारीफें करने लग गए। तब लड़की को, लेखिका को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ कि क्या सचमुच पिताजी मेरी तारीफ कर रहे हैं, क्योंकि उनके पिताजी ने कभी उनकी तारीफ नहीं की। जब वो गुस्से में भरे हुए कॉलेज गए थे तब डरी सहमी लेखिका ने माँ से कहा था कि लौटने पर पिताजी को गुबार निकल जाए तब उसे बुलाना। अब जब पिताजी कॉलेज गए तो लेखिका घर से भाग गई और माँ से कहा जब पिताजी का गुस्सा ठंडा हो जाए तब मुझे बुलाना। लेकिन जब वो लौटी तो पिताजी कॉलेज से खुशी खुशी लौटे और उन्होंने लेखिका की प्रशंसा की तो वो अवाक रह गई और उन्हें अपनी आंखों और कानों पर विश्वास नहीं हुआ। उन्हें यह सब एक सपने की तरह लगा। उन्हें विश्वास ही नहीं हो रहा था कि गुस्से से भरे हुए पिताजी मेरी प्रशंसा कर रहे हैं। यही सब देखकर लेखिका को अपने आंख कान पर विश्वास नहीं हुआ। प्रश्न चार, लेखिका के अपने पिता से वैचारिक टकराहट को अपने शब्दों में लिखी है। अब पिताजी से जो लेखिका की अपनी वैचारिक टकराहट थी, वैचारिक मतलब विचारों में जो टकराव होते थे, उसको आपको अपने शब्दों में लिखना है। उत्तर क्या है? अपने ही लोगों के हाथों विश्वासघात ने लेखिका के पिता को शक्की बना दिया था। पिताजी जो थे जब अजमेर में रहते थे और इंदौर में रहते थे, तो उनके साथ कुछ घटनाएं घटी होंगी और उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई, तो उनके अपने ही लोगों ने उनको ठगा था, इसलिए वो सब पे शक करने लग गए थे और इसी वजह से वो अपनी बेटी पर भी शक करते थे। इसी कारण जब लेखिका ने होश संभाला तब से उनके पिता से किसी ना किसी बात पर टकराव चलता था। पिता और उनकी हमेशा टकराहट चलती रहती थी। शायद खंडित विश्वासों के भीतर यही शक्की स्वभाव भी लेखिका को अपने भीतर भी कई बार देखने को मिलता। अब लेखिका के ऊपर अपने पिता का इतना अधिक प्रभाव हो गया कि लेखिका भी स्वभाव से शक्की हो गई। जब इनको अपने लेखन कार्य में प्रसिद्धि मिली तो भी इनको अपने ऊपर विश्वास नहीं आता था, नहीं नहीं पता नहीं ये तो सच बोल रहा है कि झूठ बोल रहा है, यूं ही झूठी प्रशंसा कर रहा है। ये खुद एक शक्की स्वभाव की हो गई थी, जो कहीं कुंठाओं के रूप में तो कहीं प्रतिक्रियाओं के रूप में देख, देखता था, दिखाई देता था और यही टकराव भी एक एक कारण था इनका। ऐसी छोटी मोटी बातों के कारण लेखिका को अपने पिता से वैचारिक टकराहट होती। और क्या टकराहट का कारण था? आपने कहानी में पढ़ा कि पिताजी को गोरा रंग पसंद था, ये सांवली थी, तो पिताजी अक्सर इनकी बहन से इनकी तुलना किया करते थे, जिसकी वजह से भी ये हीन भावना से ग्रसित हो गई और पिता से पिताजी से इनके कभी भी विचार आपस में नहीं मेल खाए। पॉइंट बना के लिखना है। प्रश्न पांच, इस आत्मकथ्य के आधार पर स्वाधीनता आंदोलन के परिदृश्य का चित्रण करते हुए उसमें मन्नू जी की भूमिका को रेखांकित कीजिए। अभी जो आपने आत्मकथ्य पढ़ा है इसमें स्वतंत्रता संग्राम का जो आंदोलन था उसमें मन्नू भंडारी की क्या भूमिका थी, मन्नू भंडारी ने स्वतंत्रता संग्राम में क्या आंदोलन में क्या अपना भूमिका दिखवाई, क्या सहयोग दिया। पिता के साथ घर में होने वाली गोष्ठियों ने मन्नू के देश में चल रही स्वाधीनता से जुड़ी गतिविधियों के प्रति जागरूक बना दिया था। कॉलेज की हिंदी प्राध्यापिका शीला अग्रवाल ने उन्हें किस आंदोलन में सक्रिय रूप से जुड़ने के लिए प्रेरित किया। परिणाम स्वरूप मन्नू और उनके साथ दो एक लड़कियां एक संकेत पर सारे कॉलेज की लड़कियां बाहर निकल जाती थीं। अभी क्या क्या किया इन्होंने? पिताजी ने इनको गोष्ठियों में बैठने को कहा कि अच्छा आओ बैठो, साथ में बैठो, सबकी बातें सुनो, तो इनको सारी जानकारी मिली। शीला अग्रवाल जो इनकी प्राध्यापिका थी हिंदी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा जाओ तुम भी लड़ो, देश के लिए कुछ करो। तो ये खुद जाकर के लड़कियों को पकड़ करके लेकर के नारेबाजी करने लग जाती थी और इनकी इतनी ताकत हो गई थी, इतनी प्रसिद्धि हो गई थी कि एक इशारे पर इनके सारी लड़कियां इकट्ठी हो जाती थी। चारों ओर से उमड़ती भीड़ के बीच में खड़ी होकर के बिना किसी संकोच के धुआंधार बोलती थी ये। मतलब लेखिका थी, हिंदी तो अच्छी थी, शब्दों का संग्रह अच्छा था, बोलने की कला भी अच्छा थी। भीड़ में खड़े होकर के बोलना जोर जोर से स्वतंत्रता संग्राम के जो भाषण देती थी वो भी ये बढ़िया बिना संकोच के देती थी। कॉलेज का अनुशासन बिगाड़ने के आरोप में उन्हें कॉलेज से बाहर निकाल दिया गया था। ये भी इनका योगदान है। स्वतंत्रता संग्राम में लोगों ने कितने लोग जेल गए, ये वो उनका योगदान हुआ करता था। जेल जाने को लोग अपनी प्रतिष्ठा, अपना सम्मान समझा करते थे, वही इनके साथ हुआ, इनको कॉलेज से निकाल दिया गया। तो ये इनका एक योगदान रहा स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में।
कॉलेज के प्रिंसिपल ने भी उनकी इन्हीं गतिविधियों से तंग आकर उनके पिता को पत्र लिखा। अतः कहा जा सकता है कि स्वाधीनता आंदोलन में लेखिका की भी अहम भूमिका थी। तो हम कह सकते हैं ज़्यादा प्रत्यक्ष रूप से ना सही, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से लेखिका की भी सक्रिय भूमिका रही स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में। तो अभी ये दो तीन बातें आपको पढ़ना, पॉइंट बना करके लिखनी होंगी और थोड़ी बहुत कहानी भी साथ में आप बताते चलेंगे। आगे है रचना और अभिव्यक्ति। रचना और अभिव्यक्ति। प्रश्न छह, लेखिका ने बचपन में अपने भाइयों के साथ गिल्ली डंडा, पतंग उड़ाने जैसे खेल भी खेले, किंतु लड़की होने के कारण उनका दायरा घर की चार दीवारी तक सीमित था। क्या आज भी लड़कियों के लिए स्थितियां ऐसी ही हैं या बदल गई हैं? अपने परिवेश के आधार पर लिखिए। अभी ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वैल्यू एडेड क्वेश्चन है। इसमें लेखिका के ने अपने बारे में बताया कि वो लड़की थी, बहनें थी इनकी, तो लड़कियों के खेल तो खेलती थी, पर भाइयों के साथ रह करके इन्होंने लड़कों वाले खेल भी खेले थे। क्या आज परिस्थितियां वही हैं? क्या स्थिति बदल गई है? लेकिन इनका जो दायरा था वो क्या था? बहुत सीमित था, चार दीवारी का दायरा था, घर के अंदर ही खेलती थी ये, बाहर निकल करके खेलने को नहीं मिलता था। क्या आज भी वही परिवेश है? आप अपने परिवेश के आधार पर आपको लिखना है। लेखिका ने बचपन में अपने भाइयों के साथ गिल्ली डंडा जैसे खेल खेले, लेकिन लड़की होने के कारण इनका दायरा घर की चार दीवारी तक ही सीमित। आजकल क्या है, आज लड़कियां घर में रहती हैं, आज तो लड़कियां लड़कों से भी आगे निकल करके बाहर जाती हैं, बराबर की सब जगह बराबरी कर रही हैं। आज स्थितियां बदल गई हैं, आज लड़कियों पर लगे अंकुश धीरे धीरे समाप्त हो गए। अभी कोई रोक टोक लड़कियों के ऊपर नहीं रह गई है, ज्यादा नहीं रह गई, थोड़ी बहुत है। लड़कियां घर के अंदर खेलने कूदने तक ही सीमित नहीं है, वे घर की दहलीज पार करके देश विदेश तक पहुंच गई हैं। लड़कियां लड़कों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं। पहले जो लड़कियां घर के अंदर रहती थी, आज वो समाज सेवा, विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम, खेल कूद, उत्साहपूर्ण निडरता के साथ कार्य करती हैं। कौन सी कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां आज लड़कियां नाम रोशन ना कर रही हों। तो आज स्थितियां बदल गई हैं। आज लड़कियों का दायरा चार दीवारी से निकल करके खुला और विस्तृत हो गया। आजकल लड़कियां लड़कों से कम नहीं हैं। जो काम लड़के कर सकते हैं वह काम लड़कियां भी कर सकती हैं। वह अपनी मर्जी से कहीं भी आ जा सकते हैं और लड़कियां भी आ जा सकती हैं। तो परिवेश बदल गया, स्थितियां बदल गई, लड़कियों की भी स्थिति जो है वो उसके अनुसार बदली है। हो सकता है आपको इसी विषय पर कोई पैराग्राफ लिखने को आए, अनुच्छेद लेखन में आपको इसी तरह का कोई पैराग्राफ मिल जाए, तो आप इस पाठ से भाषा उठा करके, इस पाठ की कहानी उठा करके आप अपना अनुच्छेद बहुत आसानी से लिख सकते हैं। प्रश्न सात देखिए, मनुष्य के जीवन में आस पड़ोस का बहुत महत्व होता है। बड़े शहरों में रहने वाले लोग प्रायः पड़ोस कल्चर से वंचित रह जाते हैं। अपने अनुभव के आधार पर लिखिए। अभी जो हमारा आस पड़ोस होता है, ये हमारे संस्कार, हमारे परंपराओं को बनाने में इसका भी बहुत बड़ा योगदान होता है हमारे जीवन में, मनुष्य के जीवन में। लेकिन आजकल क्या हो गया, लोग शहरों में रहने लग गए हैं, पड़ोस कल्चर से वंचित हैं। पड़ोस कल्चर यानी नेबरहुड खत्म हो चुका है। आज पड़ोसी कौन है ये भी लोगों को नहीं पता होता, और अगर ये पता है तो इसके अलावा वो कितने हैं, कितने बच्चे हैं, मर रहा है, जी रहा है, है घर में कि नहीं है, किसी को कुछ मालूम नहीं होता। पहले क्या होता था, अड़ोसी पड़ोसी, ताऊ, बुआ, नाना, दादी, अंकल, चाचा, ताऊ जी सब बन जाते थे और वो रिश्ते ता जिंदगी ताउम्र निभाए जाते थे। आज परिवेश बदल चुका है, न्यूक्लियर फैमिलियां हो गई हैं।
पड़ोस कल्चर बिल्कुल समाप्त होता है, सब अपने आप में अंदर ही अंदर सिमटने लग गए हैं। आज मनुष्य के संबंधों का क्षेत्र सीमित होता जा रहा है। मनुष्य आत्मकेंद्रित, सेल्फ सेंटर्ड हो रहा है। आत्मकेंद्रित अपने लिए, जो करना है मेरे लिए। आज हम क्या करते हैं, घर साफ करा, कचरा बाहर, पड़ोसी का घर गंदा है तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले ऐसा नहीं होता था, सब मिल करके मोहल्ले की सफाई करते थे, कचरे में चूना डाला करते थे नालियों में, सब लोग मिल करके त्योहार मनाते थे। आज ऐसा कुछ नहीं, आज सब अपने अपने घरों में बैठते हैं। उन लोगों ने अपने सगे संबंधियों के बारे में भी अधिक जानकारी नहीं होती है। कई यही कारण है कि आज के समय में पड़ोस कल्चर लुप्त होता रहा, जा रहा है। लोगों को समय का अभाव हो रहा है। लोगों का इतना समय ही नहीं होता कि वे अपने पड़ोसी से बात, क्या करते हैं लोग, नौकरी गए, स्कूल गए, आए, टीवी खोला, मोबाइल खोला, समय कट गया, किसको पढ़िए कौन पड़ोस में क्या हो रहा है। पहले क्योंकि ये सब डाइवर्जेंस नहीं थे तो लोग अपने पड़ोस में आपस में मिलजुल करके अपना समय बिताया करते थे। सभी अपने स्वार्थ के पीछे रहते हैं। पड़ोस में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, वह इतने नज़दीक होकर भी उन्हें कुछ पता नहीं होता। कई लोग तो पड़ोस के नाम से भी वंचित रहते हैं। और सच बात है, कोई कई बार लोग ऐसा होता है कि पड़ोसी का नाम तक नहीं पता होता। तो ये कल्चर धीरे धीरे समाप्त हो रहा है, जो कि एक सामाजिक व्यवस्था के लिए एक परेशानी की बात है। हमें इस कल्चर को बढ़ाना होगा। भाषा अध्ययन प्रश्न दस, इस आत्मकथन में मुहावरों का प्रयोग करके लेखिका ने रचना को रोचक बनाया। आपको इस आत्मकथन में बहुत सारे मुहावरे पढ़ने को मिलेंगे। उन मुहावरों का अर्थ आपको पता होना चाहिए और आप उसका वाक्य बना सकें। तो यहाँ रेखांकित मुहावरों को ध्यान में रखकर कुछ और वाक्य बनाएं। पंक्ति दी है, इस बीच पिताजी के एक निहायत दकियानूसी मित्र ने घर आकर अच्छी तरह पिताजी की लू उतारी। अब यहाँ पर मुहावरा है लू उतारी, उसका अर्थ बताना है और कोई दूसरा वाक्य बताना है। पिताजी जो थे उनके, उनको पता है कि कोई आया, उसने कहा आपको पता है आपकी बेटी जो है वो वहाँ स्कूल में जो है वो नारेबाजी कर रही है लड़कों के साथ मिलकर के, उन्होंने अच्छी तरह पिताजी की लू उतारी। पिताजी क्या थे, वो अपनी प्रसिद्धि अपने यश में बड़े गर्व में रहा करते थे, तो उन्होंने आकर के उनकी बेइज्जती करी। तो लू उतारी, दूसरा वाक्य क्या बनाएंगे, निर्धन और लाचार व्यक्ति की कोई भी लू उतार देता है। इज्जत उतारना, लू उतारना मतलब इज्जत उतार देना। तो जो गरीब होता है, जिसके पास ताकत कम होती है, उसकी तो कोई भी लू उतार सकता है, उसकी तो इज्जत की सब बड़ी आसान से आसानी से उतारी जा सकती है। तो आपको इस तरह का कोई और वाक्य बनाना होगा। खा, वो तो आग लगाकर चले गए और पिताजी सारे दिन भभकते रहे। आग लगाकर चले जाना, आग लगाना मतलब आग में घी का काम करना, यानी और बात को बढ़ा देना, उनके गुस्से को और अधिक आग भभका देना, भड़का देना। आग लगाना अपने स्वार्थ के लिए नेता जनता में बड़ी आसानी से सांप्रदायिकता की आग लगा देते हैं। आजकल आपने देखा होगा वोटिंग का सीजन है, आजकल नेता क्या करते हैं, अपने वोट भुनाने के लिए मेरे वोट मिल जाएं, वो दूसरी पार्टी के बारे में, दूसरे किसी संप्रदाय के बारे में तुरंत आग लगा देते हैं। आग लगा देना मतलब लोगों को भड़का देना।
गा, बस अब यही रह गया है कि लोग घर आकर थू थू करके चले जाएं। ये पिताजी का वाक्य है। लोगों ने, वो पिताजी जो है वो जब बेटी के बारे में लोगों ने आकर के कहा तो माँ से वो नाराज हुए कि अब यही रह गया है बस कि लोग घर आए और घर में आकर के थूक के चले जाएं, थू थू करके यानी हमारी बेइज्जती करके चले जाएं, हमारे ही घर में आके हमारी बेइज्जती करके चले जाएं। थू थू करना, बेइज्जती करना। निठारी हत्याकांड के आरोपियों की सारे देश में थू थू हो रही है। अब आप इस तरह का कोई भी वाक्य बना सकते हैं। घा, पत्र पढ़ते ही पिताजी आग बबूला हो गए। आग बबूला, बहुत ज्यादा अधिक नाराज हो जाना। बेटे को शराब पीते देखकर पिता आग बबूला हो गया। अब आप इस तरह का कोई भी वाक्य बना सकते हैं। तो बच्चों ये हैं आपके पाठ्य पुस्तक के सभी प्रश्न और इसके सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। ये पाठ आखिरी का पाठ, आखिरी के दो पाठों में से है, तो आपके एनुअल एग्जाम में इसमें से एक या दो प्रश्न अवश्य पूछे जाएंगे। हो सकता है पैराग्राफ देकर के उसमें छोटे-छोटे प्रश्न पूछे जाएं, तो आपको इस पाठ की अच्छी तैयारी करनी होगी। उम्मीद करती हूँ आपको Prashn uttar समझ में आ गए होंगे। नहीं समझ में आए हो तो वीडियो को रिपीट करके देखिए, और अगर फिर भी कोई परेशानी हो तो कमेंट में मुझे लिखिए। मिलते हैं अगले पार्ट के साथ अगले वीडियो में। Good bye.